डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं इंजीनियर देवेंद्र और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel the online study में। जैसा कि आप सभी को पता है, हम लोग थ्योरी क्लासेस के साथ साथ ऑनलाइन टेस्ट सीरीज की शुरुआत किए हैं। अभी तक इससे पहले के ऑनलाइन टेस्ट सीरीज जितने भी स्टूडेंट्स नहीं दे पाए हैं, ऊपर मोबाइल स्क्रीन के राइट हैंड कॉर्नर में, यानी कि यहाँ पर एक आई बटन जैसे टच करेंगे आई बटन दिखेगा, पुनः उसको टच करेंगे तो इससे पहले के जितने सीरीज अब तक ऑनलाइन टेस्ट सीरीज हुए हैं उन सबका यहाँ पर लिंक दिया हुआ है। तो वहाँ से आप सभी जो अब तक नहीं दे पाए हैं इससे पहले के ऑनलाइन टेस्ट सीरीज, उसको यहाँ से दे लें, मिस ना करें, क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इस ऑनलाइन टेस्ट सीरीज में दिए गए हैं, जो कि अक्सर ही कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, चाहे जो आने वाले ईयरली एग्ज़ाम्स हैं, एनुअल एग्ज़ाम्स हैं, उसमें पूछा जाएगा। यह वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इसके बाद आपको ऑनलाइन टेस्ट कैसे दिया जाता है या कैसे देना है या ऑनलाइन टेस्ट को कैसे देना है, ये सीखने या समझने से संबंधित कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आज ये जो टेस्ट है, जैसा यहाँ दिख रहा है, इंजीनियरिंग ड्राइंग टेस्ट सेकेंड है। टॉपिक हमारा है types of lines, यानी रेखाओं का प्रकार का पार्ट टू है ये। इससे पहले पार्ट वन हम दे चुके हैं। और ये जो टेस्ट है वो आईटीआई के लिए, पॉलिटेक्निक के लिए या आरआरबी यानी कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड में एएलपी यानी कि assistant loco pilot, SSC JE technician या गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम हेतु बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को मिस ना करें और अवश्य देख लें। तो जो स्टूडेंट्स मुझसे डायरेक्ट जुड़े हुए हैं व्हाट्सएप के थ्रू, उनको व्हाट्सएप पर ये मैसेज मिला होगा जिसमें ये तीन ब्लू कलर के लिंक भी दिख रहे होंगे। तो इन लिंक पे जो है हमें टच करना है। या जो स्टूडेंट्स मुझसे अभी तक व्हाट्सएप से नहीं जुड़ पाए और ये वीडियो देख रहे हैं कहीं से भी, तो उनको जो है यूट्यूब पे यहाँ डिस्क्रिप्शन जो सॉरी क्या बोलते हैं, टाइटल लिखा हुआ है, ये नेम जो लिखा हुआ है, यहाँ पर एक छोटा सा ये चिन्ह दिख रहा होगा, यहाँ पे टच करना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स को खोलने के लिए। किसके लिए? डिस्क्रिप्शन बॉक्स को। जैसे यहाँ पे टच करेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा और ये डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। जो व्हाट्सएप पे आपको ये ब्लू कलर का लिंक दिख रहा था, वो सेम लिंक आपको यहाँ पे यूट्यूब पे दिखेगा। अब इस लिंक पर हमें पुनः टच करना है। इस लिंक पे जब हम टच करेंगे तो ये डायरेक्ट हमको जो है ब्राउज़र के थ्रू जहाँ पर ऑनलाइन टेस्ट देना है उस पेज पर हमको लेके चला जाता है।
अच्छा, बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये क्वेरी रहा, मुझे पर्सनली टेक्स्ट करते रहे कि लिंक पर टच करने के बाद भी टेस्ट ओपन नहीं हो रहा है। तो उसमें होता ये है स्टूडेंट्स कि यदि हमारा नेट का कनेक्टिविटी स्लो है, चाहे नेटवर्क थोड़ा ख़राब है, वीक है, सिग्नल वीक है, तो नहीं खुलता है। तो इसके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है, हम बार बार उस लिंक पर टच करेंगे और ये सेम प्रक्रिया अपनाएंगे। जैसे उस लिंक पर टच करेंगे तो हमको ये ब्राउज़र दिखेगा, यहाँ पे मोर का ऑप्शन दिखेगा, थ्री डॉट से दिखेंगे। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र रहता है, तो इसमें हम प्रीफर करेंगे कि न खोलें। यहाँ पे मोर पे क्लिक करेंगे। मोर पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे सारे हमारे ब्राउज़र ओपन हो जाएंगे जो मोबाइल में पहले से इंस्टॉल हैं। यदि क्रोम ब्राउज़र किसी में इंस्टॉल ना हो तो क्रोम ब्राउज़र इंस्टॉल कर ले या फायरफॉक्स जो ब्राउज़र है उसको इंस्टॉल कर ले, ये ज़्यादा बेटर होते हैं। इसमें आसानी से लिंक जो है ओपन हो जाता है। तो फिलहाल हम क्रोम ब्राउज़र को पे टच करेंगे और इसी में अपना टेस्ट जो है ओपन करने वाले हैं। तो इस क्रोम ब्राउज़र पे टच करते हैं तो हमको ये ऑनलाइन टेस्ट के पेज पर लेके चला आया, जहाँ पे ऊपर में लिखा रहेगा YouTube the online study by engineer Devendra government ITI Ballia, ठीक है। और यहाँ पे टॉपिक भी लिखा हुआ है टाइप्स ऑफ लाइन, रेखाओं के प्रकार पार्ट टू, ठीक है। और साथ में ये भी मैसेज रहेगा कि जो स्टूडेंट्स अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो यहाँ से इस लिंक पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ताकि आगे आने वाली वीडियो और ऑनलाइन टेस्ट के सीरीज आप सभी को आसानी से प्राप्त हो सके। तो यहाँ पर कुछ डिटेल्स हमें भरने होंगे इस पहले पेज पे, जैसे जैसे कि ऊपर में ये ईमेल आईडी, सही ईमेल आईडी डालेंगे, वैलिड ईमेल आईडी डालेंगे तभी ये लेगा। उसके बाद से यहाँ पे नेम डालेंगे, उसके बाद से अपना ट्रेड डालेंगे, ब्रांच डालेंगे, फिर इंस्टीट्यूट का नाम डालेंगे, उसके बाद से डिस्ट्रिक्ट का नाम डालेंगे। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे क्या होता है कि अपना होम डिस्ट्रिक्ट का, जैसे अन्य किसी डिस्ट्रिक्ट का नाम डाल दे रहे हैं, तो यहाँ पे जो डिस्ट्रिक्ट का नेम डालना है उस डिस्ट्रिक्ट का नाम डालना है जहाँ पे आपका इंस्टीट्यूट है, जहाँ पे आपका कॉलेज है, उस डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पे फिल करना है और स्टेट फिल करना है। उसके बाद से अपना एक वैलिड व्हाट्सअप नंबर जो है डालना है दस अंकों का। उसके बाद में आपको ये वीडियोज़ देख रही होंगी। इस वीडियो का ये फ़ायदा है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि आज का ऑनलाइन प्रश्न पत्र नीचे दिए गए रेखाओं के प्रकार वीडियो पार्ट टू पर आधारित है। ये जो वीडियो पार्ट टू है इसी वीडियो पर पूरा का पूरा टेस्ट आधारित है। तो इसलिए जो स्टूडेंट्स इस वीडियो को नहीं देखे हो, चाहे एक बार पुनः इस वीडियो को ओपन करके देख लेंगे, ताकि जो है ऑनलाइन टेस्ट में 50 आउट ऑफ 50 स्कोर कर सकें और अपना रैंक जो है अच्छा से अच्छा ला सकें। पुनः इस वीडियो में यही दिखाया गया कि कैसे ऑनलाइन टेस्ट दिया जाता है। तो इसके बाद में इसके यहाँ पे नीचे नेक्स्ट का बटन दिया हुआ है इसी वीडियो में।
तो इस पेज पर तो यहाँ पे नेक्स्ट का नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट बटन पे जैसे क्लिक करेंगे वहाँ से हमारा जितने भी क्वेश्चंस हैं क्वेश्चन पेपर हमारे खुल जाएंगे। जैसे देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पेपर आ गए हैं। अब जो क्वेश्चन ये पहले प्रश्न प्रश्न है, अब इस प्रश्न को पढ़ेंगे और जो आंसर सही रहेगा उस पर हम टच कर देंगे, ठीक है। ऐसे ही ये प्रश्न पत्र हैं, जो जो आंसर सही रहेगा उस पर हम टच करते जाएंगे। और जब लास्ट में पूरा प्रश्न हम लोग सॉल्व कर लेंगे, जैसे ये देखिए यहाँ पे सॉल्व कर लिया है, जो ये आंसर सही है तो इस पर क्लिक किया गया है। उसके बाद से इस सबमिट बटन पे हम क्लिक करेंगे। जैसे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज खुलेगा। हम नेक्स्ट पेज पे क्या लिख के आएगा मैसेज, ये मैसेज ज़रूर लिख के आएगा कि आपका टेस्ट सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। अब आप View Score पर क्लिक करके अपना रिजल्ट देख सकते हैं। तो यहाँ पे View Score पे क्लिक करेंगे, चलिए क्लिक करते हैं। जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे जितना स्कोर हमने प्राप्त किया है, जैसे कितना प्राप्त किया है 48 आउट ऑफ 50, यानी कि 50 में से 48 मार्क हमने गेन किया है। अब इसके बाद से इस पेज को ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे, ऊपर की तरफ ऐसे स्लाइड करेंगे तो ये देख पाएंगे कि कौन से क्वेश्चन हमारे सही हुए हैं और कौन से क्वेश्चन गलत हुए हैं। तो ये सारे क्वेश्चन जो है, जैसे जो आंसर सही है उस पर ऐसे सही का टिक दिखाएगा, करेक्ट का टिक दिखाएगा। जो आंसर गलत हुए रहेंगे उस पर गलत दिखाएगा। जैसे देखिए ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन गलत है तो यहाँ पे क्रॉस का निशान दिखा रहा है, ये ऑप्शन भी दिखा रहा है कि कौन आपने सिलेक्ट किया था और ये सही है या गलत है। ऐसे सारे क्वेश्चन हम देख लेंगे कि कौन से क्वेश्चन सही है कौन से गलत है। पुनः लास्ट में यहाँ पे दो लिंक आपको मिलेगा, इस पे लिखा रहेगा कि ऐसे ही आईटीआई ट्रेड्स एवं सरकारी नौकरी से संबंधित ऑनलाइन टेस्ट देने के लिए इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए। चाहे जो स्टूडेंट्स अभी तक व्हाट्सएप पे नहीं जुड़े हैं तो यहाँ से व्हाट्सएप के थ्रू मुझसे डायरेक्ट जुड़ सकते हैं। तो इन दोनों लिंक पे जो है हम क्लिक करके जुड़ जाएंगे। Thanks for watching students, please subscribe and share with your friends. अपने दोस्तों के साथ भी इस लिंक को ज़रूर शेयर कीजिए, इस चैनल को बोलिए कि सब्सक्राइब करें ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट्स को जो है फ़ायदा हो सके और वो सभी लोग अच्छे से अच्छे तरीके से अपना स्टडी कर सकें घर बैठे। धन्यवाद।